हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, हृदय से स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज हम ट्रांसमिशन ऑफ पावर को पढ़ेंगे और उसमें से एक छोटा सा टॉपिक जिसका नाम है शाफ्ट, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इन सारी चीज़ों को आज हम क्लियर करने वाले हैं और हम ये देखेंगे कि शाफ्ट क्या है, शाफ्ट कौन से मटेरियल के बने होते हैं, शाफ्ट की अधिकतम लंबाई कितनी होती है। दोस्तों, इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके मन में होंगे और मेरे भी मन में हैं, आप तक पहुंचाना चाहता हूं। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल के वीडियो को देख रहे हैं, तो आप फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबाकर ऑल कर दीजिए ताकि मेरा जो वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शाफ्ट क्या है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि शाफ्ट एक स्टील का गोलाकार छड़ होता है, इसको बेलनाकार छड़ बोलेंगे दोस्तों, और इसका प्रयोग पावर ट्रांसमिशन में किया जाता है। किस प्रकार के जगह में, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि शाफ्ट के साथ या तो गियर को लगाया जाता है या तो पुली को लगाया जाता है। इस प्रकार से इसका काम होता है। आमतौर पर इसका प्रयोग पुली के साथ और गियर के साथ अधिकतर किया जाता है, ये आपने देखे होंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कि शाफ्ट कौन सा मेटल का बना होता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आम तौर पर शाफ्ट जो होता है वो E N twenty four material के सर्वाधिक बनाया जाता है और नहीं तो फिर माइल्ड स्टील के बनाते हैं। उसके बाद आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग प्रकार के धातु के भी शाफ्ट बना सकते हैं। अब सवाल आता है कि E N twenty four material क्या है, तो ई एन ट्वेंटी फोर एक प्रकार के अलॉय स्टील है जिसमें निकिल, क्रोमियम, मैग्नीज, सिलिकॉन इस प्रकार से सात से आठ धातु को मिलाकर बनाया जाता है और बेस मेटल जो होता है वो मीडियम कार्बन स्टील होता है। ठीक है दोस्तों, तो हमने ये देखा कि E N twenty four material क्या है। उसके बाद माइल्ड स्टील आपको पता होगा, जिस स्टील में कार्बन की मात्रा पॉइंट वन फाइव से लेकर पॉइंट थ्री जीरो परसेंट तक कार्बन होती है उसे माइल्ड स्टील कहते हैं। और माइल्ड स्टील का भी बहुत ज़्यादा मात्रा में शाफ्ट बनाया जाता है, पर सबसे अधिक की यदि बात करें तो फिर E N twenty four material या एलॉय स्टील। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि शाफ्ट की लंबाई कितनी होती है। दोस्तों, आम तौर पे एक शाफ्ट तो 10 इंच, 12 इंच, 1 फीट, आधा फीट, डेढ़ फीट, 2 फीट अलग-अलग हो सकता है, मगर यदि एक शाफ्ट की बात करें कि मैक्सिमम लंबाई कितनी होती है तो आप देखेंगे कि एक शाफ्ट 18 फीट या 20 फीट की लंबाई में सर्वाधिक लंबाई की बात कर रहा हूँ। जैसे आपने एक पाइप देखा है, उसी प्रकार एक शाफ्ट भी 20 फीट लंबाई तक होता है। उसके बाद यदि आपको और इसकी लंबाई बढ़ानी हो तो फिर आपको कपलिंग लगाना पड़ेगा, जैसे फ्लेंज कपलिंग होता है, मप कपलिंग होता है, इस प्रकार से आप यूनिवर्सल कपलिंग लगा सकते हैं। बहुत सारे कपलिंग हैं, हम कपलिंग जब पढ़ेंगे तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आपने ये भी जान लिया कि शाफ्ट की लंबाई अधिकतम कितनी होती है और इसका प्रयोग अधिकतर कहाँ होता है। दोस्तों अब जो चीज़ बचता है वो उसके टाइप्स तो हम पढ़ेंगे, लेकिन कुछ और चीज़ भी है। क्या हालो शाफ्ट नहीं हो सकता? हो सकता है। आपने ये भी सुना होगा हालो शाफ्ट है, खोखला भी शाफ्ट होता है, सिर्फ बेलनाकार सॉलिड नहीं, वो खोखला भी हो सकता है। जैसे आपने लेथ जैसे आपने लेथ मशीन के स्पेंडल में एक हालो शाफ्ट के बारे में पढ़े होंगे, वो भी एक प्रकार के हालो शाफ्ट है, तो वो भी शाफ्ट है। इसीलिए ये कितने भी, इसीलिए ये अलग-अलग रूप में हो सकता है, मगर है तो शाफ्ट ही दोस्तों, ठीक है। और शाफ्ट का प्रयोग गियर बॉक्स में बहुत ज़्यादा, ऑटोमोबाइल में बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि main shaft क्या है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। यदि आपको कोई समस्या हो रहा होगा दोस्तों तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके कमेंट्स का रिस्पांस दूंगा। जो भी समस्या रहेगी मैं आपका हर प्रॉब्लम को समाधान करूंगा। अब देखते हैं दोस्तों main शाफ्ट क्या है। तो देखिए main शाफ्ट और counter shaft ये दोनों को मैं भी बताऊंगा आपको। इसके ऊपर भी एक वीडियो बना के मैंने चैनल पे डाला है, यदि चाहते हैं आप देखना तो उसे भी आप देख लीजिएगा। अब देखिए ये एक मोटर है, ये इसके शाफ्ट है, मैंने यहाँ लगाया फ्लेंज, उसके बाद फिर एक और फ्लेंज लगेगा, उसके बाद यहाँ से मैंने एक लंबा सा शाफ्ट लगा दिया, मान लीजिए 18 फीट का एक शाफ्ट लगा दिया यहाँ पर, और फिर ये बेरिंग लगेगा जगह जगह, चार जगह मैंने बेरिंग लगा दिया। उसके बेरिंग को रोकने के लिए हाउसिंग ब्रैकेट लगा दिया और नीचे स्टैंड लगा दिया। इस प्रकार से इसे रोकना भी है, सपोर्ट भी देना है और रोटेशन के लिए भी बेरिंग लगा के रखना है ताकि वो एक फ्री मोशन मिल सके या फ्री रोटेशन के लिए तैयार रहे। तो दोस्तों ये हमारा बेरिंग, इस प्रकार से बेरिंग और हमने लगाया ब्रैकेट जिसको हाउसिंग बोलेंगे, और इस प्रकार से ये कंप्लीट हुआ एक लंबा शाफ्ट। इसके जो इस मोटर के जो मोशन है, गति है, उसको हम आगे ले रहे हैं। ये फ्लेंज है, तो दोस्तों यहाँ पे हमने लगा दिया फ्लेंज। फ्लेंज को हमने छः या आठ जो भी आपके पास व्यवस्था है उस प्रकार से आपने बोल्ट लगा दिया, बोल्टिंग कर दी। अब ये जो लंबा सा शाफ्ट है इसे main शाफ्ट के नाम से जाना जाता है। main शाफ्ट काफ़ी लंबे होते हैं और इसमें जगह जगह बेयरिंग लगाकर और नीचे इसके स्टैंड लगाया जाता ताकि इसे स्टैंड के ऊपर रोका जा सके और बेयरिंग के कारण एक फ्री चाल मिलते रहे इसको। तो ये हो गया हमारा main शाफ्ट। अब आपको लग रहा होगा कि इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग अधिकतर ग्रुप ड्राइव या कॉमन ड्राइव में करते हैं, जहाँ लूज एंड फास्ट पुली लगाकर पावर को आगे लेना होता है। ठीक है दोस्तों, तो हमने यहाँ एक लगाया लूज पुली और दूसरा लगाया फास्ट पुली। लूज पुली जो रहता है वो शाफ्ट के साथ फ्री रहता है। शाफ्ट और लूज पुली के साथ की या की वे नहीं होता है, जबकि फास्ट पुली के साथ होता है। तो यहाँ से हमने बेल्ट लिया, आगे बढ़ाया बेल्ट को और फिर यहाँ पे एक छोटा शाफ्ट लगाया। उसी प्रकार से जैसे हमने main शाफ्ट को सहारा दिया था उसी प्रकार से हमने यहाँ भी सहारा दिया है। और ये छोटा जो शाफ्ट यहाँ लगा है इसको बोलेंगे counter shaft. इसके ऊपर हमने लगा दिया एक ड्रम पुली। क्या लगाया? ड्रम पुली लगाया। क्यों लगाया? क्योंकि ये चौड़े फेस होते हैं और ये लकड़ी के बने होते हैं और इसके ऊपर टीन या स्टील के चादर से इसे कवर कर देते हैं। ठीक है, और ज़्यादा चौड़े इसलिए बना जाता है ताकि बेल्ट जो है वो लूज़ पुली के ऊपर भी जाए तो भी यहाँ से ना गिरे। तो दोस्तों बहुत सारे यूनिट को जब चलाना होता है, जैसे आपको एक में धान पीसना है, एक में गेहूँ पीसना है, एक में राई पीसना है, एक में इडली के सामान मसाला, एक ही मोटर के द्वारा बहुत सारे मशीन को चलाना होता है, तब आप इस main शाफ्ट का प्रयोग करते हैं। दोस्तों main शाफ्ट का प्रयोग करने से खाली काम नहीं बनेगा, तब आपको एक counter shaft का भी प्रयोग करना पड़ता है जो जिसके साथ ड्रम पुली लगा होता है। और फिर यहाँ पे आप चक्की लगा सकते हैं, जो भी चक्की आपको लगाना है, मसाला लगाना है, गेहूँ का लगाना है और चावल का लगाना है, जो भी लगाना है। तो ये दो प्रकार के शाफ्ट को आपको बताया गया, आप इसे समझने की कोशिश कीजिए। main शाफ्ट है ये और ये counter shaft है दोस्तों। ठीक है, तो आप दो शाफ्ट देख लिया दोस्तों। अब मैं आपको जो तीसरा शाफ्ट बताने जा रहा हूँ उसका नाम है क्रैंक शाफ़्ट। दोस्तों ये बहुत इंटरेस्टिंग शाफ्ट है क्रैंक शाफ़्ट। देखिए इस प्रकार से रहता है ये, ये यू आकार के होता है इस प्रकार से। ये मैं आपको सिंगल बना के दिखा रहा हूँ, एक सिंगल यू है ये। इसका प्रयोग ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग काम में किया जाता है। जैसे वो डीजल के इंजन हो सकता है, वो जनरेटर हो सकता है, वो मोटर कार हो सकता है, वो ट्रैक्टर हो सकता है, वो ट्रक हो सकता है या कोई मशीनरी हो सकता है जिसमें रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन में बदलना हो या रोटरी मोशन को रेसिप्रोकेटिंग मोशन में बदलना है। दोस्तों ये रोटरी और रेसिप्रोकेटिंग मोशन क्या है ये भी आपका एक सवाल हो सकता है, इसे भी जानना ज़रूरी है दोस्तों।
देखिए ये हमने लगा, ये बना दिया हमने। देखिए मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा एक ये बनाया पिस्टन है और ये कनेक्टिंग रॉड है, ये बीच में गजक पिन होता है पिस्टन को लॉक करने के लिए। हम आगे जब आईसी इंजन के बारे में पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम बहुत अच्छे से बताएंगे कि आईसी इंजन क्या होता है, टू स्ट्रोक क्या होता है, फोर स्ट्रोक क्या होता है और कितने प्रकार के इंजन होते हैं। दोस्तों इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो अभी तो ये देख लेते हैं कि क्रैंक शाफ़्ट क्या है। क्रैंक शाफ़्ट एक प्रकार के दो या तीन या अलग-अलग सेंटर वाले शाफ्ट होते हैं। देखिए ये कैसे होता है, जैसे एक शाफ्ट है, यहाँ से जब निकलते हैं ड्राइंग अब बनाना जानते होंगे तो ये देखिए इसका एक एक्सिस है। दूसरा देखिए यहाँ से जब देखेंगे आप तो यहाँ से ये देखिए इसका दूसरा एक्सिस है। तो इसका अलग-अलग एक्सिस होता है और इसमें लगा होता है कनेक्टिंग रॉड या ऊपर लगा होता है पिस्टन। तो पिस्टन में जब यहाँ आपको मालूम होगा कि जो दहन जलती है तो इसमें एक शक्ति पैदा होता है जिसके कारण ये नीचे आती है और फिर इसमें बड़ा सा एक व्हील लगा होता है, बैलेंसिंग व्हील, जो कि लगातार मोशन का काम करता है। नीचे ऊपर ये जो है अप और डाउन होता है इस प्रकार से ऊपर और नीचे ये। और लेकिन जब आप शाफ्ट का मोशन देखते हैं तो शाफ्ट जो है वो गोल गोल घूमती है, अर्थात इसमें एक रोटेशन आ जाता है, घूर्णन गति आ जाती है इसमें। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता है कि ये इस प्रकार से है, ये एक हो सकता है, ये एक जैसे पिस्टन है। ट्रैक्टर में आपने देखे होंगे थ्री सिलेंडर, तो ये थ्री सिलेंडर में तीन पिस्टन होते हैं इस प्रकार से। जितनी शक्तिशाली गाड़ी होते जाते हैं या इंजन होता है उसके आधार पर ये अलग-अलग प्रकार के, अ, शाफ्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो ये दोस्तों आप समझ गए होंगे कि क्रैंक शाफ़्ट का प्रयोग रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी या रोटरी को रेसिप्रोकेटिंग मोशन में बदलने के लिए किया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए इस चित्र को देख लीजिए एक बार। इसमें देखिए आपको शाफ्ट दिख रहा है और कनेक्टिंग रॉड दिख रहा है, आपको पिस्टन दिख रहा है और आप समझ रहे होंगे कि, कि ये किस प्रकार से कार्य प्रणाली होती है। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आप यदि समझ जाते हैं इसके बारे में तो हो सकता है कि आपको इन फ्यूचर एक नंबर मिल सकता है, क्योंकि इस प्रकार के सवाल आता है जैसे रोटरी मोशन को रेसिप्रोकेटिंग में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं या पिस्टन के गति को रोटरी मोशन में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, इस प्रकार का क्वेश्चन बनता है। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जो है दोस्तों हमारा कैम शाफ़्ट है। कैम शाफ़्ट को जानना है उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, कैम शाफ़्ट जो है वो फॉलोअर को धक्का मारने का काम करता है, अर्थात उस शाफ्ट में भी एक सेंटर से अधिक सेंटर होता है। पर मैं आपको समझाने के लिए पहले आपको एक चित्र दिखाता हूँ। इस चित्र को देखिए, इसको आप समझने की कोशिश करिए। देखिए इसमें एक शाफ्ट है और शाफ्ट में तीन चार अलग-अलग पोजीशन में आपको उसमें अलग-अलग ओवलनेस दिख रहा है। ये जो ओवलनेस है वो अलग-अलग पोजीशन में है। अब मान लीजिए ये शाफ्ट अपने जगह में घूमती है, लेकिन उसमें जो, जो रॉड लगा हुआ है वो रॉड का मोशन जो है वो इस प्रकार से ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, वो अलग-अलग समय में होते हैं। शाफ्ट अपने जगह में घूम रहा है, लेकिन ये जो मोशन है उसको कनेक्टिंग रॉड जो है उसको ऊपर नीचे अलग-अलग समय में करता है। शाफ्ट में जितना पोजीशन पे ओवल आकार या इंसेंट्रिक आकार के होंगे वो उतने पोजीशन में ही ऐसा होते रहेगा। ठीक है दोस्तों, कैम शाफ़्ट का प्रयोग अनियमित गति प्रदान करने के लिए भी करते हैं। तो दोस्तों ये आपको केम प्लेट दिख रहा है। ये जो केम प्लेट है ये क्या करता है, ये इसके अंदर जितने भी ऑयल भरती है, जैसे ही उसका हाई पॉइंट यहाँ पर आती है तो उसको धक्का मारता है, और जैसे ही धक्का मारता है तो इसके अंदर के ऑयल जो है वो पूरे पाइपलाइन से पूरे मशीन के जगह जगह जो भी पॉइंट रहता है बेरिंग के जड़ तक पहुँच जाती है, और ये लगातार होते रहता है। अब दोस्तों इसकी आवश्यकता क्यों है? आपके मन में एक विचार आ रहा होगा कि ये सब क्यों कर रहे हैं, पंप भी तो लगा सकते हैं। दोस्तों यदि आप किसी मशीन में पंप लगाते हैं तो आपको अतिरिक्त खर्चा करना पड़ता है, एक्स्ट्रा एनर्जी लॉस करना पड़ता है। वो मोटर हो सकता है आपको एक हज़ार रुपया कॉस्ट आ जाए महीने भर में। तो दोस्तों क्यों ना आप फ्री वाला काम करें कि मशीन तो चल ही रही है, स्पेंडल वगैरह सब कुछ चल रही है, उसमें एक प्लेट तो लगाना है। तो लेथ मशीनों, मिलिंग मशीनों या बड़े-बड़े मशीन है उसके अंदर इस प्रकार की व्यवस्था होता है, केम के द्वारा फॉलोअर को चलाकर ऑयलिंग की व्यवस्था रहती है। ठीक है दोस्तों, तो ये आप समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों अब देखते हैं हम पांचवा नंबर जिसका नाम है spline shaft. देखिए spline shaft क्या होता है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। इस चित्र को पहले एक बार देख लीजिए, आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा, उसके बाद मैं बताऊंगा कि इसका प्रयोग कैसे करते हैं। दोस्तों इस चित्र को देखिए आप, spline shaft बना हुआ है और इस शाफ्ट के पूरी परिधि पर आपको स्लॉट कटा हुआ दिख रहा है। दोस्तों ये जो शाफ्ट है इसका प्रयोग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका प्रयोग बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि इसका प्रयोग गियर के साथ किया जाता है। ऐसा गियर जो शाफ्ट के साथ घूमे भी और जगह-जगह उसको अलग-अलग पोजीशन में जाना भी हो। फॉर एग्जांपल मेरे हाथ में आपको ये गियर दिख रहा है, इस गियर के अंदर आपको स्लॉट कटा हुआ दिख रहा है।
ये जो स्लॉट्स हैं आपको दिख रहा है एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्लॉट इसमें हैं, तो शाफ्ट में भी छः स्लॉट होगा इस प्रकार से, ठीक है। और इसका मेन काम जो है उसको इस प्रकार घूमना भी है और अलग-अलग पोजीशन में इसको जाना भी है। मान लीजिए ये पोजीशन में इसको घूमना है, फिर यहाँ आके भी घूमना है, इसको यहाँ आके भी घूमना है, यहाँ आके भी घूमना है, मगर इसको स्लाइडिंग भी करना है और घूमना भी है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप लेथ मशीन के जो एप्रोन, जो कैरिज यंत्रावली के नीचे वाला हिस्सा एप्रोन है, उसमें आपने फीड रॉड देखा होगा। फीड रॉड लगातार घूमते रहती है और साथ में आप जो कैरिज है, कैरिज को आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले भी जाते हैं, तो उन जगह में इस प्रकार का जो कीवे वाला जो स्लॉटेड शाफ्ट वो होता है। लेकिन एप्रोन के अंदर सिर्फ एक कीवे कटा होता है, लेकिन आप यदि मिलिंग मशीन में देखेंगे तो आपको उसमें मल्टी स्लॉटेड मिलेंगे। और ख़ास करके यदि आपने मिलिंग मशीन नहीं देखा है दोस्तों तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने मोटरसाइकिल का नाम निश्चित तौर पे सुना होगा, बहुत सारे लोग चलाती भी हैं। दोस्तों जब आप गियर को शिफ्टिंग करते हैं फर्स्ट से सेकंड गियर, तो उसके अंदर भी एक spline shaft होता है और ये मोटर बाइक मतलब साइकिल, मोटरसाइकिल के अंदर की ही गियर है, इसमें स्प्लाइन कटा हुआ है, ये अलग-अलग पोजीशन में जाती है और दूसरे गियर के साथ जब इंगेज होती है तो उसका आरपीएम कम ज़्यादा होता है, जिसको हम वेग अनुपात बोलते हैं। तो ये हमने देखा कि spline shaft का प्रयोग गति को कम करने और अधिक करने के लिए, एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्लाइडिंग करने के लिए करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे कि ये spline shaft क्या है। अगला जो है दोस्तों वो है serrated shaft. दोस्तों ये सब आपको इतना अच्छे तरीके से बताया जा रहा है, निश्चित तौर पे आपको बहुत फ़ायदा हो रहा होगा। दोस्तों यदि आपको अच्छा लग रहा हो तो आप फटाफट लाइक करिए, वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए फटाफट, और फिर बाद में आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, लेकिन इतना आप ज़रूर करिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं serrated shaft. दोस्तों ऐसा शाफ्ट जिसकी पूरी परिधि पर त्रिभुज आकार या कोणीय इस प्रकार से आपको झीरी कटे मिले, उसे serrated shaft के नाम से जाना जाता है। चलिए मैं आपको एक चित्र दिखाता हूँ। इस चित्र को देखिए आप, देखिए ये जो शाफ्ट है ये बहुत लंबाई में नहीं होता है, ये शाफ्ट के अंतिम सिरे तक, जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, कुछ दूरी तक सेरेटेड कटा होता है। और ये इसलिए कटा होता है कि जब हमको किसी एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन में टाइमिंग के तौर पे काम करना है, मुझे पता है कि ये आप नहीं समझ रहे, कोई बात नहीं, जैसे आपके पास मोटरसाइकिल है, उसके जो किक है दोस्तों, किक जिसमें किक मारा जाता है स्टार्ट करने के लिए, आप उसमें देखना serrated shaft लगा हुआ है। तो क्या होता है, किसी मिस्त्री जब इसको सेट करता है तो हो सकता है कि वो जब किक लगाता है, जब वो खोल के अलग कर देता है तब हो सकता है जब किक लगाता है तो नीचे तक चले जाती है लेकिन स्टार्ट नहीं होता है। तो क्या करना पड़ता है, उसको दोबारा से उससे निकाल कर फिर एक पोजीशन चेंज करके दोबारा से फिर वो जब किक लगाता है तो थोड़ा सा कम नीचे जाता है और स्टार्ट होता है। इस प्रकार से वो थोड़ा सा एक बार और निकाल देता है, फिर एक पोजीशन चेंज करके दूसरे में डाल देता है और फिर टाइट करता है और पता चलता है कि जैसे ही किक लगाता है तो नीचे तक जाता ही नहीं, उससे पहले ही स्टार्ट हो जाता है, जो कि होना चाहिए था। तो दोस्तों इस प्रकार से कुछ सेटिंग जब करना होता है तो वहाँ पर ऑटोमोबाइल सेक्शन में ख़ास करके इसका प्रयोग करते हैं। ये serrated shaft है और इसका बहुत इंपॉर्टेंट है। और यदि आप दूसरे कहीं भी देखे होंगे तो मुझे कमेंट्स करके बताइए कि सर हमने यहाँ भी देखा है, तो निश्चित तौर पे आपको बहुत जगह देखने को मिलेगा। ये लेथ मशीन में मिलेगा, ये आपको मिलिंग मशीन में मिलेगा, ये आपको ड्रिल मशीन में तो हंड्रेड वन परसेंट मिलेगा। आप बहुत सारी जगह में आप इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप हर शाफ्ट को देखिए और मुझे बताइए आपने कहाँ पर देखा। और यदि आपके मन में कोई सवाल है इससे रिलेटेड तो निश्चित तौर पे मुझे बताइएगा। और इस प्रकार से हमारे चैनल को आप देखते रहिएगा। आपने हमारे पूरे वीडियो को देखा, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आप देखते रहिए समृद्धि टेक्निकल।